हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EducaTion Adda 99 पे। दोस्तों यहाँ पर बीएड काउंसलिंग को लेकर बहुत से लोगों के द्वारा यहाँ पर एक ही प्रकार के कमेंट किए जा रहे थे और दोस्तों यहाँ पर जो कमेंट सबसे ज़्यादा यहाँ पर आया है उन कमेंट्स का दोस्तों यहाँ पर आज की इस वीडियो में हम आपको जवाब देने वाले हैं। आपका जो भी डाउट है दोस्तों वो सभी डाउट इस कमेंट का हम यहाँ पर क्लियर करने वाले हैं। तो बस दोस्तों आपको वीडियो में अंतिम तक बने रहना है। इन सभी कमेंट्स का दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी दी दिया जाएगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पर बहुत से लोगों के यहाँ पर त्रुटि सुधार के संबंध में यहाँ पर कमेंट आया था कि त्रुटि सुधार कर पाएंगे कि नहीं, इस पर हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ बहुत से लोगों का ये भी कमेंट आया था कि फादर नेम के स्थान पर यहाँ पर सॉरी यहाँ पर हस्बैंड नेम के स्थान पर ऑटोमेटिक फादर नेम में आ रहा है, तो इस पर भी हम चर्चा करेंगे, इसमें सुधार किस प्रकार से हो पाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर ये भी कमेंट आ रहा था कि फीस पेमेंट के बारे में, यहाँ पर फीस पेमेंट हो नहीं रहा है या फेल्ड हो गया है या दोबारा पेमेंट हमें करना चाहिए या नहीं, तो इस पर भी हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर बहुत से लोगों का ये भी कमेंट आ रहा था कि यहाँ पर प्रोफाइल में हमारा not not locked दिखा रहा है, तो इसे हम लॉक कैसे कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर not lock है फिर भी हमने प्रिंट निकाल लिए हैं, तो हमें क्या कोई दिक्कत हो सकती है, इस प्रकार से यहाँ पर कमेंट आ रहे हैं, तो इस पर भी हम जवाब देंगे। साथ ही साथ यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर को लेकर कई लोग यहाँ पर फॉर्म भरते टाइम अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए या फिर सेव नहीं कर पाए, तो इस पर भी हम आप कैसे रिकवर कर पाएंगे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, इस पर भी हम जानकारी देंगे। साथ ही साथ यहाँ पर बहुत से लोगों का, सबसे ज़्यादा लोगों का यही कमेंट आ रहा था कि हमारा जो ग्रेजुएशन हुआ है वो सेमेस्टर वाइज हुआ है, तो हम अपना ग्रेजुएशन का जो डिटेल है मार्कशीट का उसे हम नंबर को कैसे फिल करेंगे, तो इस पर भी हम जानकारी देंगे। तो चलिए इन सभी क्वेश्चंस का यहाँ पर आंसर देते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले कमेंट आया था, तो यहाँ पर पूछा गया था कि बीएड की काउंसलिंग फॉर्म में हम त्रुटि सुधार कर पाएंगे कि नहीं। तो इसी स्थिति में दोस्तों आप बीएड के ऑनलाइन अप्लाई के सेक्शन पर आते हैं तो आपकी स्क्रीन में फ्लैश होता हुआ दिखाई देगा कि आवेदन करते समय किसी भी तरह का संशोधन अभ्यर्थी भुगतान के पूर्व स्वयं कर सकता है और भुगतान के पश्चात यहाँ पर संशोधन नहीं कर सकता। मतलब कि दोस्तों अगर आपका पेमेंट नहीं हुआ है तब तक तो आप इसमें सुधार कर सकते हैं और पेमेंट हो जाने के बाद दोस्तों आप इसमें सुधार नहीं कर सकते, तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। लेकिन दोस्तों अगर आप अपने चॉइस फिलिंग जो प्राथमिकता का क्रम चुने हैं कॉलेज का, उसमें आप सुधार कर पाएंगे। तो कैसे कर पाएंगे, चलिए आप बात कर लेते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको आ जाना है यहाँ पर अपने लॉगिन कर लेना है, अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड से और कैप्चा डालकर आपको लॉगिन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों इसमें डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आ जाएगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पास आपको नीचे में देखने को मिलेगा फिलअप मॉडिफाई चॉइस, तो सिंपली से आपको इसे में क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होकर आ जाएगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पास आप जो कॉलेज सेलेक्ट किए रहेंगे वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों अगर आप कॉलेज चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो चॉइस फिलिंग है इसमें प्रीफरेंस दिए हैं उसे दोस्तों आप ऊपर नीचे चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पास एक एरो का निशान देखने को मिलेगा। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप क्लिक कर अपने जो प्राथमिकता का क्रम है इसमें भी सुधार कर पाएंगे। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप प्राथमिकता क्रम पे सुधार कर सकते हैं।
बाकी अगर आप अन्य सुधार करना चाहेंगे तो इसमें नहीं कर सकते। इसके बाद दोस्तों चलिए अब चलते हैं यहाँ पर सेकंड कमेंट की ओर, जिसमें दोस्तों यहाँ पर कमेंट आया था व्यापम के प्रोफाइल में हस्बैंड नेम है वही फादर नेम में आ रहा है। तो इसमें आपको किसी भी तरह से घबराने वाली बात नहीं है। हमने जब यहाँ पर एस सी आर टी के जो सपोर्ट टीम है उससे बात किए तो वहाँ से पता चला कि ये साइट का प्रॉब्लम है और ये ऑटोमेटिक यहाँ पर सुधर जाएगा। तो यहाँ पर वो बोला गया है कि आज के डेट में यहाँ पर इसमें सुधार कर दिया जाएगा। इसके बाद आपको इसमें री लॉगिन करना होगा, उसके बाद आप प्रिंट सेक्शन में आपको जाना होगा, उसके बाद फिर से आप प्रिंट करते हैं तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिक सुधरा हुआ आपको दिखाई देगा। इसमें आपको किसी भी प्रकार से सुधार नहीं करना है, ये ऑटोमेटिक सुधर जाएगा। ये साइट का प्रॉब्लम है, यह एस सी आर टी के सपोर्ट टीम के द्वारा बताया गया है। तो इसमें आपको घबराने वाली बात नहीं है, ये ऑटोमेटिक आपका सॉल्व हो जाएगा, बस आपको न्यू प्रिंट बस निकालना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास कमेंट आया था कि सर फीस पे हो गया है बट यहाँ पर फॉर्म आगे नहीं बढ़ रहा है, दोबारा पेमेंट करने का ऑप्शन आ रहा है। तो इस स्थिति में आपको क्या करना है, तो चलिए इसके लिए यहाँ पर बीएड के एडवर्टाइजमेंट की ओर चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पास आपका payment failed हो जाता है। इस स्थिति में दोस्तों यहाँ पर जो बीएड का एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया था उसके थर्ड स्टेप में स्पष्ट रूप से बताया गया है कि यदि फॉर्म जमा करने का अंतिम दिवस नहीं है और आपके खाते से यहाँ पर पेमेंट कट गया है तो इस स्थिति में दोस्तों एक दिवस आपको रुक कर 24 घंटे आपको इंतजार करना है। इसके बाद आपको दूसरा पेमेंट करना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर 24 घंटे के बाद आपके खाते से अगर पैसे कट गया रहता है तो उसे रिटर्न कर दिया जाता है। लेकिन अगर खाते से आपका पैसा कटा नहीं है और यहाँ पर payment failed हो गया है तो इस स्थिति में आप तुरंत पेमेंट कर सकते हैं। और रही बात यहाँ पर फॉर्म भरने की अंतिम दिवस है, उस दिवस में ही यहाँ पर payment failed हो गया तो इस स्थिति में आपको 24 घंटे का इंतजार नहीं करना है, क्योंकि आपके पास समय नहीं रहता है। इस स्थिति में आपको 1 से 2 घंटा वेट कर लेना है, इसके बाद आपको तुरंत दोबारा पेमेंट कर लेना है और यहाँ पर आपका पेमेंट फिर सक्सेसफुल होता है, उसके बाद आपका आगे का प्रोसेस यहाँ पर होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट कमेंट क्या आया था, चलिए देख लेते हैं। इसमें यहाँ पर पूछा गया था डैशबोर्ड पर लिखा आ रहा है कि ऑप्शन not locked, लेकिन यहाँ पर फॉर्म सक्सेसफुल फिल भी हो गया है और प्रिंट भी हो गया है। तो इसमें आपको घबराने वाली बात नहीं है, इसमें फॉर्म सक्सेसफुल फिल भी हो जाता है और प्रिंट भी हो जाता है। यहाँ पर ये not locked ही रहता है, तो इसमें आपको घबराने वाली बात नहीं है। ये not locked है, ये ऑटोमेटिक आपका जब यहाँ पर काउंसलिंग की प्रक्रिया पूर्ण हो जाती है, लास्ट डेट आता है, तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पर लॉक हो जाता है। तो आपके यहाँ पर सक्सेसफुल आप फॉर्म फिल कर लिए और यहाँ पर प्रिंट भी ले लिए तो आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाता है, इसमें आपको घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर कमेंट आया था कि सर मैं रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गई, अब कैसे करूँ, या फिर कई लोग का कमेंट आया था कि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर अपना सेव नहीं कर पाए तो इसे कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इसे आप रिकवर कर सकते हैं, चलिए कैसे रिकवर करना है ये बताते हैं।
तो इस स्थिति में दोस्तों आपको सिंपली से यहाँ पर बीएड के लॉगिन वाले पेज में, अप्लाई वाले पेज में आ जाना है। अब दोस्तों इसमें क्लिक करके आपको सिंपली से लॉगिन वाले पेज में आ जाना है। यहाँ पास दोस्तों आप आते हैं तो यहाँ पास आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। इसमें से दोस्तों आपको सबसे लास्ट वाले ऑप्शन यहाँ पर नो your registration का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली से दोस्तों इसमें आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार के ऑप्शन आ जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पास आपको व्यापम रोल नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अभी आपने जो प्री बीएड का एग्जाम दिलाया था उसके यहाँ पर जो रोल नंबर है उसे इस प्रकार से इंटर कर देना है। इसके बाद दोस्तों सिंपली से आपको यहाँ पर सर्च का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली से दोस्तों आप सर्च के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर आ जाता है। तो इस रजिस्ट्रेशन नंबर से आपको अब लॉगिन कर लेना है। तो कुछ इस प्रकार से आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर रिकवर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों ये चलिए चलते हैं यहाँ पर हमारे लास्ट कमेंट की ओर। जो कमेंट दोस्तों सबसे ज़्यादा इसी के बारे में पूछा गया था कि हमारा ग्रेजुएशन यहाँ पर सेमेस्टर वाइज हुआ है, तो यहाँ पर सब्जेक्ट डिटेल में सेमेस्टर वाले क्या भरेंगे। तो इसी स्थिति में दोस्तों आपको कैसे फिल करना है, चलिए हम आपको एक एग्जाम्पल के रूप में समझाते हैं। मान लीजिए अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम 600 अंक का हुआ था और आपके सेकेंड सेमेस्टर का भी एग्ज़ाम आपके 600 अंक का हुआ था, तो ये आपका टोटल मार्क क्या आ जाएगा, 1200। आपको दोनों को यहाँ पर ऐड कर लेना होगा, एक साथ प्लस कर लेना होगा और आपके फर्स्ट ईयर में डालना होगा। अब बात कर लेते हैं इसमें जो ऑब्टेन मार्क है वो कैसे फिल करेंगे। तो अब मान लीजिए एग्जाम्पल के रूप में आपके फर्स्ट सेमेस्टर में 600 में आपने 400 प्राप्त किए हैं और यहाँ पर सेकेंड सेमेस्टर में आपने 600 में 500 अंक प्राप्त किए हैं। तो इस स्थिति में दोस्तों आपका टोटल क्या आ जाएगा, ऑब्टेन मार्क में 900 आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, जो फर्स्ट ईयर है उसमें यहाँ पर जो टोटल मार्क है उसमें यहाँ पर 1200 डाल लेंगे और जो ऑब्टेन मार्क है उसमें दोस्तों आपको 900 डालना है। तो आपका जितना यहाँ पर नंबरिंग बनता है वो आपको यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के यहाँ पर प्लस करके आपको फर्स्ट ईयर में डालना है। सेम इसी प्रकार से आपको जो आपका थर्ड सेमेस्टर है और फोर्थ सेमेस्टर है उसे भी यहाँ पर आपको प्लस कर लेना होगा। उसके बाद टोटल मार्क्स और जो ऑब्टेन मार्क है उसको आपको फिल करना होगा। तो कुछ इस प्रकार से आपको फिल करें फिल करना होगा, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों ने जो भी कमेंट किए थे उसके यहाँ पर आपको आंसर मिल गया होगा। इसी प्रकार से दोस्तों जब आप यहाँ पर इसका काउंसलिंग का ऑनलाइन फॉर्म फिल करते हैं और आपको कोई भी यहाँ पर दिक्कत आती है तो बिल्कुल आप हमें कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर पूछ सकते हैं, हम बिल्कुल उसका रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बीएड एडमिशन या काउंसलिंग से संबंधित जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है उसका तुरंत आपको अपडेट वीडियो के माध्यम से हम देते हैं। तो चलिए दोस्तों हम मिलेंगे आपके साथ एक नए वीडियो लेकर, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।